नमस्कार दोस्तों, 8 PM में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari। दोस्तों, 1968 में चौधरी om prakash chautala जी ने अपने जीवन का जो पहला चुनाव था, पहला विधानसभा जो चुनाव था, वो ऐलनाबाद हलके से लड़ा था और लालचंद खोड़ जी ने उनको उस चुनाव में हरा दिया था। इसके बाद om prakash chautala जी इस चुनाव के खिलाफ हाईकोर्ट में गए और लालचंद खोड़ का जो निर्वाचन था वो अवैध घोषित हुआ और 1970 में जो उपचुनाव हुए उसमें om prakash chautala जी पहली बार चुनकर विधानसभा में पहुंचे थे। तो जो ये ऐलनाबाद हलका है, इस पर चौधरी om prakash chautala या chautala परिवार का एक तरीके से बहुत बड़ा अधिकार रहा है। और ये जिस तरह से आदमपुर, अ, चौधरी भजनलाल का इलाका है, जिस तरह से बंसीलाल जी का यह, अ, तोशाम विधानसभा क्षेत्र है, वैसे ही जो ऐलनाबाद है वो chautala परिवार का एक परंपरागत निर्वाचन क्षेत्र, एक परंपरागत विधानसभा रही है। और जब से किसान आंदोलन में abhay singh chautala ने इस्तीफा दिया है, इसके बाद इस पर जो उपचुनाव होना है उसको लेकर तरह-तरह की चीज़ें चल रही हैं। इसी बीच जेबीटी घोटाले में अपनी सज़ा पूरी करने के बाद चौधरी om prakash chautala जी फ्री हो गए हैं, वो राजनीति के लिए फुल टाइमर हो गए हैं। और हरियाणा की राजनीति में चौधरी om prakash chautala जी की जो सक्रियताएं हैं उसने खासकर जननायक जनता पार्टी के लिए एक नई तरीके की मुसीबतें खड़ी कर दी हैं। लेकिन इसी बीच abhay singh chautala ने कहा कि जो ऐलनाबाद हलके का जो उपचुनाव होगा उसमें अगर कोई कानूनी अड़चन नहीं आती है तो चौधरी om prakash chautala जी वो चुनाव लड़ेंगे। अब वो जिस कानूनी अड़चन की बात कर रहे थे उस कानूनी अड़चन को हटाने के लिए चौधरी om prakash chautala जी की तरफ से चुनाव आयोग में एक याचिका आज दाखिल की गई है। चुनाव आयोग में जो प्रावधान है उसके अनुसार चुनाव आयोग की 3 सदस्यीय एक बेंच होती है, वो इस बात पर फैसला ले सकती है कि जो सजा याफ्ता कैदी होते हैं उनके चुनाव लड़ने पर जो चुनाव आयोग के नियम है, प्रावधान है कि 6 साल तक वो कोई चुनाव उस सज़ा के बाद नहीं लड़ सकता है, उस प्रावधानों में छूट दे सकती है और वो छूट मिलने के बाद चौधरी om prakash chautala ऐलनाबाद से चुनाव लड़ सकते हैं। तो इस छूट को प्राप्त करने के लिए आज वो याचिका दाखिल कर दी गई है और भविष्य में उस पर सुनवाई होगी और फैसला होगा। इसके बाद ये तय हो पाएगा कि क्या वो चुनाव लड़ पाएंगे या नहीं लड़ पाएंगे। लेकिन पिक्चर अभी यहीं पर ख़त्म नहीं होती है। हरियाणा में कोई भी राजनीतिक कदम चुपचाप से निपट जाए ऐसा संभव नहीं है। एक दूसरी याचिका भी आज चुनाव आयोग में दाखिल हुई है और इस जो याचिका है ये हस्तक्षेप याचिका इसको कहा जाता है। ये एक शिक्षाविद हैं जो चंडीगढ़ में रहते हैं, देवेंद्र भलारा जी, किसान आंदोलन में भी काफ़ी सक्रिय वो हैं। उन्होंने 5 वकीलों के द्वारा ये याचिका चुनाव आयोग में दाखिल की है और चुनाव आयोग में इस जो दाखिल याचिका है इसका जो निचोड़ है वो मैं आपको बताता हूँ। ये जो शिक्षाविद हैं देवेंद्र भलारा जी, ये चाहते हैं कि जो चौधरी om prakash chautala जी की याचिका है उस पर जब चुनाव आयोग सुनवाई करे तो उनके वकीलों को भी अपना पक्ष रखने का मौका दिया जाना चाहिए। और वो जो अपना पक्ष है वो ऐसा रखना चाहते हैं कि जो चुनाव आयोग है, चुनाव आयोग के जो प्रावधान हैं, जो सजा याफ्ता यात्रियों को चुने जाने से रोकने में मदद करते हैं, उनकी छूट देकर chautala साहब को ऐलनाबाद से चुनाव ना लड़वाया जाए। तो आप सीधे-सीधे इस बात को ऐसे देख सकते हैं कि om prakash chautala जी के ऐलनाबाद हलके से चुनाव लड़ने के जो, जो ख्वाब हैं या जो प्रक्रिया चल रही है या जो इन्होंने चाहती है कि om prakash chautala जी चुनाव लड़ें, जीतें और फिर राजनीति में एक किस्म से तहलका मचा दें, तो उस जो तहलका है उसको रोकने के लिए पांच वकीलों के द्वारा high court, Punjab and Haryana high court के देवेंद्र भलारा जी ने ये हस्तक्षेप याचिका डाली है ताकि वो भी अपना पक्ष रख सकें और chautala साहब को ऐलनाबाद हलके से चुनाव लड़ने से रोका जा सके। अब आने वाले दिनों में ये तय हो पाएगा कि जो चुनाव आयोग है वो chautala साहब की याचिका पर क्या फैसला लेता है, वो उनको अनुमति देता है या नहीं देता है। अगर भूतकाल के फैसलों को देखें तो कई बार उन्होंने अनुमति दी भी है, कई बार नहीं भी दी हैं। और जो हस्तक्षेप याचिका है उस पर भी चुनाव आयोग को फैसला लेना है कि जब chautala साहब की याचिका पर सुनवाई होगी तो वो उनको बात रखने का, पक्ष रखने का मौका देते भी हैं या नहीं देते हैं, या उनसे कुछ लिखित में लेते हैं। लेकिन इतना तय है कि chautala साहब की जो अनुमति है चुनाव लड़ने की, उसकी जो राह है वो इतनी आसान नहीं है। उस राह में काफ़ी अवरोध हैं, उस राह में काफ़ी रोड़े हैं। हालांकि चुनाव आयोग एक संवैधानिक संस्था है, उसके अपने कार्याधिकार क्षेत्र हैं, लेकिन ये भारत है, इसमें कुछ भी हो सकता है। तो ये आने वाले दिनों में तय होगा कि चौधरी om prakash chautala चुनाव लड़ पाएंगे या नहीं लड़ पाएंगे। लेकिन तब तक, जब तक इस याचिका पर कोई फैसला आता है, हरियाणा में राजनीति चलती रहेंगी। आप भी अपना पक्ष इस पर ज़रूर रखें कि ये जो याचिका है और इसके खिलाफ जो हस्तक्षेप याचिका है, इसके पीछे आपको क्या खेल नज़र आता है। शुक्रिया दोस्तों, मिलेंगे फिर नए 8 PM के साथ। नमस्कार।